बैंक निफ्टी और निफ्टी के डेली एनालिसिस के एक फ्रेश वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। शुक्रवार को जो रैली आई थी उसके पीछे का कारण क्या था, अब मार्केट सोमवार को और किस तरीके से किस तरीके से ट्रेंड पकड़ सकता है, किस तरीके से मार्केट रिवर्स कर सकता है कि नहीं, इन सभी चीजों के बारे में बहुत डिटेल से जानेंगे। इससे पहले बस आप मेरा एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, बस लाइक का बटन दबा दीजिएगा, इससे मेरा हौसला बहुत ज्यादा बढ़ता है ताकि मैं आपके लिए और क्वालिटी एनालिसिस में आपके लिए लेके आ सकूं। देखिए, शुक्रवार को जो मार्केट का जो बढ़ंत था वो बेशक जीडीपी के कारण था, 8.4 समथिंग जीडीपी जो सरकार ने दर्शाया है, तो उसके कारण से जो एक रैली हमको देखने को मिला है। लेकिन शुक्रवार अब जा चुका है, अब सोमवार आने वाला है। अब सोमवार को मार्केट किस तरीके से कर सकता है, क्या कर सकता है, इसको और थोड़ा अगर डिटेल में अगर जानना चाहते हैं तो मैंने वीकली एनालिसिस में मैंने कल के कर रखा है, आप एक बार अगर चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका भी लिंक दे रखा है, आप उसको चेक कर सकते हैं। देखिए, मार्केट अभी अगर पोजीशन के हिसाब से देखा जाए, लेवल के हिसाब से देखा जाए तो मार्केट बहुत शानदार एक ट्रेंड लाइन के पास से अब गुजरने वाला है। देखिए, न्यूज चाहे कोई भी हो, लेकिन मार्केट तो उसी हिसाब से बिहेव करेगा जिस तरीके से आपके चार्ट पे चीजें हो रहा है, दर्शा रहा है, आ दिख रहा है। तो मार्केट जब तक उन सब चीजों को अपने एनालिसिस के हिसाब से जब चार्ट पे आता है, मार्केट बिल्कुल वैसे ही रिएक्ट करने लगता है, चाहे न्यूज अच्छा हो, बुरा हो, बड़ा हो या छोटा हो। आपका सबसे बड़ा काम बनता है कि मार्केट को आप चार्ट के नजर से देखें। अब देखिए, चार्ट पे तो मैंने कल भी कहा था कि मार्केट 47,600 के पास जो बहुत शानदार एक वहां पे ट्रेंड लाइन जो बन रहा है वो बहुत ज्यादा, आ, बहुत ज्यादा कारगर होने वाला है। अब सोमवार को इन्हीं चीज को देखने के लिए मैं अभी आपको चार्ट पे लेकर चलता हूं, तो आपको चीजें और आसानी से और साधारण तरीके से समझ में आ जाएगा। आइए चलते हैं। एक बात तो तय है, जैसे जैसे अब इलेक्शन पास आते जाएगा, सरकार अपने किए हुए काम का एक एक डेटा आ, सरकार जारी करता रहेगा और उसी के बेस पे मार्केट में उथल पुथल बना रहेगा। इस बात की आप बिल्कुल गार्ड बांध लीजिए। इसलिए थोड़ा सा न्यूज के तरफ अब आपको थोड़ा सा अग्रसर होना पड़ेगा। देखिए, न्यूज इसलिए क्योंकि न्यूज के वजह से, खासकर जब वो भारत सरकार से रिलेटेड रहेगा, क्योंकि भारत सरकार अब से जो भी अपने किए हुए काम के बारे में जब भी कोई घोषणा करेंगे उससे मार्केट में फर्क पड़ेगा, पड़ेगा और पड़ेगा जरूर, क्योंकि आगे आने वाले इलेक्शंस के मद्देनजर भी मार्केट में हलचल बनी रहेगी। अब देखिए, यहां पर मार्केट ने शुक्रवार को, देखिए शनिवार को तो एक बात तो हुई थी कि छोटा सा ट्रेडिंग सेशन था एक डेढ़ घंटे का, तो वो बहुत ज्यादा गिनने लायक भी चीज नहीं था, क्योंकि ऐसे में जो एक आध जो एक आध घंटे के लिए मार्केट खुलता है ऐसे में मोमेंटम बनता भी नहीं है। लेकिन शुक्रवार की अगर बात करें तो शुक्रवार को आप पाएंगे कि यहां पर मैंने, अगर गुरुवार को मैंने कहा था, जो बिल्कुल भी इस बारे में नहीं कहा था कि मार्केट किस वजह से बड़ा एक रैली आने वाली है। सबसे पहले कारण देखेंगे तो ये एक बहुत शानदार स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे है। दूसरी बात, मार्केट में ये भी कहा था कि एक कैंडल अगर यहाँ पे अगर बड़ा बन जाए या पूरी तरीके से बुलिश कैंडल बने, अभी जो बना है शुक्रवार को मैं उसकी बात कर रहा हूं, तो मार्केट में बड़े मोमेंटम आने के सबसे ज्यादा आसार और चांसेस होंगे। अब देखिए, अभी यहां से ट्रेंड लाइन गुजर रहा है, पहले उसके तरफ थोड़ा सा हम यहाँ पे अग्रसर होंगे, थोड़ा सा उस पर ध्यान देंगे ताकि आपको चीजें और आसानी से समझ में आने लगे। देखिए, इस ट्रेंड लाइन को अगर मैं यहां से सीधा खींचता हूं तो मार्केट के इस, इस लेवल पे देखिए, अब इस चीज को ध्यान से देखने की कोशिश करिए और समझने की कोशिश करिए कि मार्केट में किस तरीके से फॉल आने वाला है, या ये एक पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट और ये सीधा पॉइंट टकराने वाला है। ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि मार्केट अगर कल किसी भी कारण से फ्लैट ओपन होता है तो आपको बहुत ध्यान से कि मार्केट में गिरावट आ सकती है, क्योंकि मार्केट जब अपने इस तरीके से कम से कम 10-15 दिन, 20 दिन, पच्चीस दिन का जब ट्रेंड लाइन को मार्केट जब टच करने जाता है तो मार्केट में उस समय एक हड़बड़ी मच जाती है, क्योंकि वहां पे बहुत सारे बाइंग सेलिंग का ये जो तमाशा होता है ये बहुत ज्यादा होता है और खासकर इस पॉइंट पे तो होना बहुत लाजमी रहेगा। लेकिन एक बात और भी है कि मार्केट यहाँ पे दो तीन दफा यहाँ पे मार्केट ने अपना रेजिस्टेंस ले चुका है, तो जरूरी नहीं है कि मार्केट इस बार भी रेजिस्टेंस लेके नीचे आएगा। लेकिन जितना अभी जो अनुमान है, जिस तरीके से मार्केट का अपना एक जो पॉसिबिलिटीज जो नजर आ रहा है, वो बहुत बार ऐसा होगा कि मार्केट यहाँ इस ये ट्रेंड लाइन को छेद करके ऊपर जाने की शक्ति अब रखता है, क्योंकि यहां से जो प्रेशर मिला है वो बहुत स्ट्रांग प्रेशर मिला है। क्योंकि इससे पहले का अगर आप प्रेशर देखेंगे तो ये कम था, यहाँ पे भी कम था, मार्केट ऊपर जरूर गया था लेकिन उतना ज्यादा प्रेशर नहीं दे पाया मार्केट ने। लेकिन अभी वाला जो मार्केट में हमने शुक्रवार को जो एक रैली देखा है उस हिसाब से मार्केट में बहुत अच्छा खासा अभी बाइंग प्रेशर दिख रहा है, तो संभावना है कि मार्केट यहाँ से अगर थोड़ा देर अगर यहाँ पे कंसोलिडेट करे तो बहुत बढ़िया एक हमको रैली दिखेगा। और इसके बाद सेकंड जो इसका आ, स्टेशन होगा वो ऑल टाइम हाई के पास जाएगा, जो है 48,000 समथिंग 600 के आसपास। लेकिन फिलहाल हम मार्केट में कहां पर है? फिलहाल हम मार्केट में बिल्कुल इस ट्रेंड लाइन के पास है। अब याद रखिएगा ये ट्रेंड लाइन मार्केट बहुत जल्दी से मार्केट इसको छूने वाला है। लेकिन एक तरफा अगर मैं बात करूं तो मार्केट में सबसे ज्यादा मुझे अभी यहां पर यही दिख रहा है कि मार्केट कहां पे खुल रहा है। अगर मार्केट गैप अप खुलता है और इस ट्रेंड लाइन के ऊपर सीधी सीधी अगर मैं बात करूं तो अगर मैं अगर मैं आपको पॉइंट बता दूं तो पॉइंट होगा लगभग 47,550। इस नंबर को अब याद रखिएगा।
47,550 के ऊपर अगर मार्केट खुलता है तो ये ट्रेंड लाइन के ऊपर हो जाता है। एक बात। दूसरी बात आपको मैं आ, ये भी मैंने शुक्रवार को मैंने ये कहा था कि मार्केट में ये जो बड़ी रैली आपको दिखी थी ना, इस रैली के पीछे एक बड़ा ये कारण भी था, मार्केट ट्रेंड लाइन के ऊपर खुला था, यहाँ से ट्रेंड लाइन गुजरा था, ट्रेंड लाइन के ऊपर खुला था और इसलिए ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं कर पाया। तो ट्रेंड लाइन बहुत ज्यादा मायने रखता है और मार्केट अगर कल 47,550 के ऊपर खुलता है तो मार्केट पहले से ही ट्रेंड लाइन के ऊपर होने वाला, इस बात को याद रखिएगा। और यहाँ पे जितने भी पोजीशन यहाँ पे बना के है कॉल राइटर्स, इनका एसएल हिट होगा और मार्केट को एक बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगा कल ही के कल में। इस बात के लिए पूरी तरीके से तैयारी रखिएगा। लेकिन किसी कारण से अगर मार्केट गैप डाउन होता है तो फिर पूरा पासा बदल जाएगा, पूरा जो आप जो मार्केट का स्ट्रक्चर है पूरा बदलने बदलने लायक मार्केट का स्ट्रक्चर हो जाएगा। अभी इसी चीज को हम थोड़ा सा 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो उसमें आपको और दो चार चीजें मैं अभी बता देता हूं। देखिए अब अगर शुक्रवार की बात करेंगे तो मार्केट में ये देखिए कि शुक्रवार को एक बहुत शानदार बड़ी रैली हमने देखा था। देखिए ये शुक्रवार का ही मार्केट है। अब दूसरी बात है, ये जो मैं थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था कि शुक्रवार को ये इतना बड़ा एक मार्केट में एक जो रैली हमने देखा, उसके पीछे का एक मेन कारण ये ट्रेंड लाइन है। देखिए अब देखिए ध्यान से, मैं थोड़ा सा भी जूम करके आपको दिखाता हूं। ये जो पहला कैंडल आप देख पा रहे हैं, अब देखिए ये जो पहला कैंडल देख रहे हैं ना, ये पहला कैंडल है फर्स्ट 15 मिनट का, जो मार्केट ऊपर जाके फर्स्ट ए पहले मिनट पे मार्केट यहाँ पे आके रुका था, मतलब ट्रेंड लाइन के ऊपर जाके ठहर गया। और यहाँ पे जितने भी यहाँ पे कॉल राइटर्स थे या पुट राइटर्स, इन्होंने यहाँ पे कॉल राइटिंग का तो जोर चला नहीं, पुट राइटर्स अचानक यहाँ पे बड़े तेजी से बढ़ गए और मार्केट को ऊपर लेके जाने में सक्षम रहे। बहुत सारे लोग सोच रहे थे कि 490 के पास है, 496 आ रहा है, 470 आ रहा है, 480 भी आ रहा है, पर मार्केट गिर क्यों नहीं रहा है? उसका मेन कारण था कि मार्केट जब पहले मिनट में ट्रेंड लाइन को क्रॉस करके ऊपर गया तब जाके मार्केट में और कोई चारा बाकी नहीं था, क्योंकि प्रेशर इतना सही और इतना जबरदस्त आया जो ट्रेंड लाइन के ऊपर जाके मार्केट बंद हुआ पहले मिनट पे। ये सबसे मेन कारण था कि मार्केट नीचे गिरा नहीं। और ट्रेंड लाइन के ऊपर जब मार्केट था तो एक तो बूस्ट मिला, ऊपर से न्यूज जीडीपी का, तो मार्केट लगातार लगातार धीरे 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 ऊपर चलता ही गया। अब इसको मैं यहां से हटा देता हूं तो आपको और चीजें यहाँ पे दो तीन चीजें मैं आपको बता देता हूं। देखिए अभी यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो ट्रेंड लाइन गुजर रहा है, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हमें बहुत ज्यादा फोकस करना पड़ेगा। क्यों फोकस करना पड़ेगा? अब देखिए यहाँ पे मार्केट बंद हुआ है, ये क्लोजिंग पॉइंट है, कहाँ पे? 47,290 94 पे। अब मार्केट अगर यहाँ पे गैप अप ओपन भी होता है, लेकिन अगर मार्केट इस ये जो ट्रेंड लाइन के नीचे रहता है तो बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज रहेगा कि मार्केट शुरुआत में तो ये ट्रेंड लाइन तक पहुंचे, उसके बाद बड़ा फॉल आएगा। तो मार्केट अगर ट्रेंड लाइन तक पहुंचता है तो मेरे हिसाब से सबसे अच्छा होगा ट्रेंड लाइन के पास जैसे ही पहुंचता है आप वहां पे एक छोटा सा हेजिंग कर सकते हैं, क्योंकि हेजिंग से ही ऐसे जगह पे जब जब मार्केट बड़े ट्रेंड लाइन के पास पहुंचता है तो हेजिंग से बहुत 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 फायदा मिलता है, क्योंकि मार्केट में वहां पे मोमेंटम इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि मार्केट एक तरफा भागता है और वहां पे जो आपका प्रीमियम बढ़ता है वो देखने लायक और पैसे कमाने लायक की जगह होती है। लेकिन अगर हम सीधे सीधे अगर बात करें तो ट्रेंड लाइन के पास अगर मार्केट यहाँ से वापस आता है तो सबसे पहला हमारा टारगेट होगा यहाँ पे 47,250 और अगला होगा 47,150 और तीसरा 46,000 तक मार्केट यहाँ पे बहुत आसानी से पहुंच जाएगा। अब यहाँ पर देखिए मार्केट शुरुआत में अगर इस क्लोज के नीचे खुलता है, समझ लीजिए यहीं पे अगर खुल गया तो यहाँ पे याद रखिएगा यहाँ पे पुट राइटर ज्यादा है, मतलब मार्केट को एक यहाँ पे बहुत अच्छा खासा फिर से एक बुलिश पॉइंट मिलेगा, तो मार्केट फिर से क्लोज के पास जाने की कोशिश जरूर करेगा और यहाँ पे फिर यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट कर सकता है। इसलिए अगर गैप डाउन खुलता है तो बहुत जल्दी पुट लेने के बारे में मत सोचिएगा, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे जितने भी जगह है ना ये सारे पुट राइटर्स का जगह हो गया। अभी अगर आप ऑप्शन चेन भी देखेंगे तो आपको यही दिखाई देने वाला है। लेकिन मार्केट अगर शुरुआत से ऊपर अगर खुल जाता है, यही कहीं अगर अगर गैप अप खुलता है तो सबसे बढ़िया मजेदार बात यह होगी कि मार्केट में पहले से ही बुल्स आ जाएंगे यहाँ पे और मार्केट को धीरे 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 करके प्राइस एक्शन के साथ ऊपर ले जाएगा, जो आपके लिए बड़ा फायदेमंद रहेगा। और देखिए तुरंत कुछ नहीं होने वाला है, ऐसा नहीं कि मार्केट गैप अप खुला तो आपने सीधा वहां पे कॉल लेके बैठ गए, आपको वहां पे कम से कम 15 से 17 मिनट थोड़ा वेट करके देखना पड़ेगा। बहुत बार होता है मार्केट अगर गैप अप खुला तो मार्केट शुरुआत में थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन करके मार्केट ट्रेंड लाइन तक आ सकता है और फिर यहां से मार्केट बड़ा मूव दे सकता है। इसीलिए क्योंकि ट्रेंड लाइन के पास जब आता है तो मार्केट को बूस्ट मिलता है ट्रेंड लाइन से या रेजिस्टेंस से। अब कोई भी चीज हो मार्केट को बूस्ट मिलने के लिए उस पॉइंट को छूना बड़ा जरूरी होता है। तो एक बार अगर मार्केट ने ट्रेंड लाइन को छू लिया तो वहां से मार्केट में बड़ा तेज मार्केट को पुट राइटर्स बहुत जल्दी ऊपर लेके जाएंगे। अब हम बात करते हैं थोड़ी देर निफ्टी के बारे में। निफ्टी ने अपना क्लोज दिया था मार्केट में तेईस बाईस हजार तीन सौ अठहत्तर पे, लेकिन बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज मार्केट में अब किस बात की है देखिए। अब मार्केट में आप अगर मैंने कल भी इस बारे में मैंने थोड़ा सा डिस्कस किया था कि मार्केट पिछले साल मतलब 2023 से लेके 2023 के नवंबर महीने से जो ये ट्रेंड लाइन मार्केट फॉलो कर रहा है ये इतना स्ट्रांग है कि इसको ब्रेक करना इतना ज्यादा अब आसान होगा नहीं।
अब मार्केट किस तरीके से मार्केट अपना चाल चल रहा है, देखिए मार्केट ऊपर जा रहा है, ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, यहाँ से फिर से मार्केट ऊपर जा रहा है, फिर आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है। इस तरीके से मार्केट जिगजैग आकार बना के धीरे धीरे ऊपर की ओर जा रहा है। अब मार्केट का पोजीशन कहाँ पे है ये भी आपको देखना पड़ेगा। अब मार्केट को मैं थोड़ा सा अगर यहाँ पे बड़ा कर देता हूं तो आपको यहाँ पे सबसे बहुत आसान तरीके से यहाँ से एक ट्रेंड लाइन आपको, ये मार्केट एक चैनल के अंदर है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। मार्केट इस चैनल के अंदर है तो मार्केट ऑल टाइम हाई लगाते हुए धीरे धीरे आगे बढ़ तो रहा है, लेकिन इस चैनल को अगर आप देखेंगे तो मैं यहाँ पे आपको पहले ड्रॉ करके दिखाता हूं तो चीजें आपको थोड़ा सा और आ, साधारण तरीके से समझ में आने में बहुत ज्यादा सुविधा हो जाएगी। अब देखिए ये जो मार्केट का एक ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं, ये मार्केट का ट्रेंड लाइन है। थोड़ा सा इसको ऊपर करना पड़ेगा, ये तो मार्केट इस इस चैनल को फॉलो कर रहा है। अब मार्केट धीरे धीरे इसी को फॉलो करता है, धीरे धीरे ऊपर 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 निकलता जाएगा। लेकिन जिस वक्त मार्केट इसको ब्रेक करेगा, यहां से ऊपर जाएगा, धीरे धीरे नीचे आएगा, और एक बार जब यहां से मार्केट को ब्रेक डाउन मिलेगा तो मार्केट में हमको यहाँ पे तेज गिरावट का भी सामना करना देखना पड़ सकता है। अब बात आती है, इसको सबसे पहले मैं यहां से हटा देता हूं। अब बात आती है कि मार्केट ऑल टाइम हाई पे है तो यहाँ पे आपका जो कन्विक्शन है वो किस तरीके का होना चाहिए। जब भी मार्केट ऑल टाइम हाई पे पहुंचता है तो मार्केट का एक नियम है कि मार्केट ज्यादातर, मतलब पांच बार में कम से कम चार बार मार्केट गिरता है। याद रखिएगा इस बात को। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मार्केट पहुंचा था, मार्केट गिरा, यहाँ पे मार्केट पहुंचा, मार्केट गिरा, यहाँ पे मार्केट पहुंचा है ऑल टाइम हाई पे, मार्केट की गिरने के आसार होंगे अभी, लेकिन कहां तक गिरेगा ये भी बात है। वो गिरने का अगर मैं पॉइंट बताऊं तो ये पॉइंट है, मतलब मार्केट बार बार इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, तो मार्केट कम से कम अगर गिरता भी है तो यहाँ पे आके गिर सकता है। ये मार्केट का बाईस हजार सिक्सटी थ्री, इसके ऊपर इसके नीचे और जाएगा नहीं, फिर मार्केट बाउंस बैक कर सकता है। तो इसलिए निफ्टी में सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो मार्केट हाई पर हाई तो लगाते जा रहा है, लेकिन साथ में गिरावट किस जगह से होगा, वहां से उठेगा कब, कैसे मोमेंटम मिलेगा, इन सब बातों को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और ये भी एक जगह है जहां पे आप बहुत अच्छा आ, अपना जो जिसको हम कहेंगे हेजिंग कर सकते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं आपको लेके चलता हूं तो चीजें आपके लिए और ज्यादा मजेदार बन जाएगा। देखिए अब देखिए मार्केट को यहां से थोड़ा सा ध्यान से देखिए। अब मार्केट ट्रेंड लाइन के ऊपर से जो मैंने ड्रॉ किया था उसको देखिए, ट्रेंड लाइन के ऊपर है अभी। और अब कैसा होगा कि मार्केट में मार्केट कहां पे एंड हुआ है, यहां पर, और मार्केट इस एंड के नीचे ये एक, एक फनल ये और एक बन गया है। यहां से मार्केट अगर गिरावट देता है, अगर मार्केट जहां से मार्केट बंद हुआ है वही से अगर मार्केट फ्लैट भी अगर खुलता है तो चांसेस होगा कि मार्केट में आपको पहली बाइंग दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा बायर्स है। इसी कारण से मार्केट जो शनिवार को जो ट्रेड हुआ तो मार्केट गिर नहीं पाया क्योंकि बायर्स बहुत ज्यादा यहाँ पे है, अभी भी बायर्स मौजूद है। तो मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है तो बहुत पॉसिबल रहेगा कि मार्केट धीरे धीरे करके प्राइस एक्शन के साथ धीरे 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 करके ऊपर जाए। लेकिन अगर मार्केट शुरुआत से अगर इस लेवल के नीचे, मतलब पिछले दिन के क्लोज और शनिवार के क्लोज के नीचे अगर खुलता है, गैप डाउन अगर होता है, तो फिर चांसेस रहेगा कि मार्केट में आपको गिरावट थोड़े वक्त के लिए देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर मार्केट पहले ही गैप अप खुलता है तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको प्राइस एक्शन के साथ आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। कम से कम आधा घंटा वेट करिएगा क्योंकि मार्केट ऑल टाइम हाई पे तो पहुंच चुका है, गिरावट का समय चलने के लिए मार्केट तैयार कर सकता है या मार्केट में मोमेंटम छोटा आ सकता है। तो शुरुआत से ही बड़े-बड़े कदम या बड़े-बड़े आप ट्रेड लेने से बचे और जैसे-जैसे मार्केट धीरे-धीरे नीचे अगर आता है तब आप अपनी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।